हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग है because आज मैं बात करने वाला हूं USA Hiring के बारे में, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक पोस्ट डाला था अपने Instagram पे भी, WhatsApp पे भी और यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट पे भी। तो उसी से रिलेटेड बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस थे, क्वेरीज थी, लाइक ये कौन सा प्रोग्राम है जिसमें हमें जाने को मिलेगा यूएस, और साथ ही साथ कितना आपको सैलरी मिलेगा इसमें, कितना आपका एक्सपेंस आएगा, क्या उसके बाद जॉब प्रोस्पेक्ट्स रहेंगे, अकोमोडेशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों के थे। तो वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये कौन सा USA Hiring प्रोग्राम चल रहा है। तो ये है Internship प्रोग्राम, जिसे आपका J1 Visa भी बोला जाता है। इसमें आपको एक साल के लिए यूएस में Internship करने की अपॉर्चुनिटी मिल रही है। फिलहाल जिस होटल में आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है वो है JW Marriott's Florida. सो अगर आप अभी Hotel Management के फ्रेश ग्रेजुएट हैं या फिर अभी Hotel Management के फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, तो ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए सबसे बेस्ट है। इसी से आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी डिफाइन हो जाता है कि जो लोग अपने फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं या फिर अपना जिन्होंने Hotel Management क्लियर कर चुके हैं, एक दो साल तीन साल का एक्सपीरियंस हो चुका है, तो वो लोग भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस Internship का ड्यूरेशन कितना होने वाला है, तो ऑलरेडी एज एक्सप्लेन्ड इसका Internship का ड्यूरेशन एक साल का होने वाला है। ओके, तो इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत सारे स्टूडेंट का था कि भाई हमको सैलरी कितने मिलने वाला है इस पूरे एक साल के लिए। तो देखो यार, पहली बात तो ये सैलरी नहीं होगा, Internship पे आपको क्या मिलती है, स्टाइपेंड मिलता है। तो ये आपका जो स्टाइपेंड रहने वाला है वो लगभग आपका 15 टू 18 डॉलर्स के बीच में रहने वाला है पर आवर। सो आपका जो स्टाइपेंड रहने वाला है पर मंथ का वो लगभग लगभग दो से ढाई लाख के बीच में रहेगा। और अगर आप वीकली 40 आवर्स से ज्यादा काम कर लेते हो या फिर ओवर टाइम करते हो तो आपका जो स्टाइपेंड होगा वो डेढ़ गुना ज्यादा आपको बढ़ के मिलेगा। तो इससे आप खुद लगा सकते हैं कि आप और ज्यादा कितना कमा सकते हो। सो अब बात आती है Internship opportunity किस किस के लिए। तो ये Internship opportunity जो अभी फिलहाल है वो अभी कलिनरी स्टूडेंट्स के लिए और साथ ही साथ आपके फ्रंट ऑफिस के स्टूडेंट्स के लिए। इसके अलावा भी अगर आप एफ एन बी के स्टूडेंट है या फिर हाउसकीपिंग के स्टूडेंट है तो डेफिनेटली फ्यूचर में इनकी अपॉर्चुनिटीज भी आएंगी, तो आप कनेक्टेड रह सकते हैं। फ्यूचर में अगर कोई भी अपॉर्चुनिटी आएगी तो मैं डेफिनेटली आपको इन्फॉर्म करूंगा। इसके बाद एक सबसे बड़ा क्वेश्चन जो आ रहा था कि कितना एक्सपेंस लगेगा। तो देखो यार, आप यूएस जा रहे हैं, ठीक है ना, आप इंडिया में कोई Internship नहीं कर रहे हैं या फिर आपके आस, आसपास के कंट्री में Internship नहीं कर रहे हैं, तो डेफिनेटली खर्चा लगेगा। हालांकि जो भी आपका खर्चा होगा उसे आप यूएस जाके लगभग दो महीने में ही कवर अप कर लोगे और बाकी सारे मंथ्स की सैलरी आपकी सेविंग्स ही सेविंग्स होंगी। और उसके बाद आप खुद देखिए कि एक महीने में ही आप लगभग ढाई लाख रुपए कमा लेंगे, तो आप खुद लगा सकते हैं कि बारह महीने में आप कितना कमा लेंगे। और आपको अगर एक रफ आइडिया भी दूं तो लगभग जितना आपने एक्सपेंडिचर करा है उससे तीन से चार गुना ज़्यादा ही आप वापस लेके आओगे अपने साथ। सो इसलिए मतलब ऐसा नहीं है कि केवल आपका पैसा लग जाएगा और वापस नहीं आएगा, वापस उससे काफ़ी ज़्यादा मिलने वाला है आपको। तो इसलिए आपको उस चीज़ की टेंशन नहीं लेनी चाहिए। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है कि ये Internship हर किसी के लिए नहीं है, बट येस जिनके पास पैसा है, जो लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो उनके लिए ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, because वो यूएस जाने का उनको मौका मिल रहा है, वहाँ जाके अपनी पर्सनैलिटी को डेवलप करने का मौका मिल रहा है, आगे फर्दर अपॉर्चुनिटीज़ के लिए मौका मिल रहा है, बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। और यूएस आप देख पाओगे, सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको सीखने को मिलेगा, वो सबसे बड़ी बात होगी। Now US J one visa की वैकेंसीज तो आपने बहुत जगह देखी होंगी, लेकिन मोस्टली जगह अगर आप देखेंगे तो वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ता है, यानी कि आपका एक्स्ट्रा पैसा लग जाएगा वहाँ से जाने पे। अब आपके दिमाग में आएगा कि आप डायरेक्टली नहीं जा सकते, तो डायरेक्टली पॉसिबल नहीं है यार, आपको स्पॉन्सर की ज़रूरत पड़ती पड़ती है, इसलिए आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर कोई और भी मैं सजेस्ट करना चाहूँ तो A S P D एक बहुत ही अच्छे कंसल्टेशन सर्विसेज हैं, यानी कि American skills and personality development. इनको लगभग 10 साल हो चुके हैं, ये बहुत सारे स्टूडेंट्स को भेज चुके हैं, लगभग हज़ार से ज़्यादा बच्चों को इन्होंने अभी तक अलग अलग कंट्रीज़ में भेजा है। और बाकी इनके अगर आपको टेस्टिमोनियल्स वगैरह देखने हैं या फर्दर वैकेंसीज वगैरह भी देखना आप चाहते हैं तो इनका जो ऑफिशियल चैनल है वो आप नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, वहाँ से जाके देख सकते हैं। अब इसके बाद आता है कि काफ़ी लोगों का क्वेश्चन ये भी निकल के आ रहा है कि वहाँ पे हमें अकोमोडेशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो अकोमोडेशन देखो आपको वहाँ पे जो होटल की तरफ से अरेंज करवा के दे दिया जाएगा, स्पॉन्सर की तरफ से अरेंज करवा के दे दिया जाएगा, बट उसका आपको रेंट पे करना होगा। इसके बाद जो लास्ट क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है कि आगे इसके बाद क्या होगा, जो ये एक साल की Internship हो जाएगी उसके बाद क्या होगा, क्या हमें जॉब करने को वहाँ पे मिल पाएगा या क्या होगा उसके आगे। तो देखो यार, ये J1 Visa जो होता है इसमें आपको एक साल के लिए ही Internship मिलती है। सो अब बहुत सारे लोगों के मन में फिर से एक क्वेश्चन आ जाएगा कि से केवल एक साल के लिए जाके क्या फ़ायदा है। तो देखो यार, बहुत सारा आप सीखने को आपको वहाँ पे मिलेगा, जिससे कि आपको डेफिनेटली अपने करियर में आगे बहुत हेल्प मिलेगी। साथ ही साथ क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप यूएस जाके सीखोगे, लाइक आप J1 Visa से F1 वीज़ा के लिए यानी स्टूडेंट वीज़ा के लिए कन्वर्ट कर सकते हो, वहाँ पे आगे फर्दर स्टडीज़ करके फिर वहाँ पे वर्क वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इसी तरीके की बहुत सारी और भी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल सकती हैं। अब कुछ लोगों का ये भी क्वेश्चन आएगा कि डायरेक्टली हमें यूएस यूके की जॉब का वो बताइए, कोई जॉब के लिए कहीं पे हायरिंग हो रही हो ऐसा वैसा हो, तो वो चीज़ पॉसिबल नहीं है। मैंने पहले भी बोला है, आपके पास अगर आपके पास एक्सपीरियंस ही नहीं है या फिर एक दो साल का एक्सपीरियंस है और आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि यूएस यूके कनाडा में आपको जॉब मिल जाए, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। उसका रीज़न ये है कि वहाँ पर ऑलरेडी ऐसे हज़ारों की तादाद में लोग बैठे हुए हैं जिन लोगों को वहीं का एक्सपीरियंस है, तो वो उनको हायर करना प्रेफर करेंगे रैदर देन आपको जिसको अभी एक्सपीरियंस ही नहीं है। यस, आपको जब छः सात साल आठ साल का एक्सपीरियंस हो जाए उसके बाद डेफिनेटली आप इन कंट्रीज के लिए अप्लाई कर सकते हो। बट अगर आप सोचो कि आप Hotel management करके फ्रेश पास आउट होकर सीधे यूएस यूके कनाडा में जॉब करने लगोगे तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। बट इसके अलावा आपकी दुबई वगैरह इन जगह की जो गल्फ कंट्रीज की अपॉर्चुनिटी है ये आपकी खुल जाती है एक साल डेढ़ साल के एक्सपीरियंस के साथ ही, एंड इवन आप यहाँ पे ट्रेनिंग करने के लिए भी जा सकते हैं। तो उसके लिए अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी रहता है या आपको जाना है और आपके पास वो डिजायर्ड एक्सपीरियंस है तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं। जैसी कोई भी अपॉर्चुनिटी आएगी मैं आपको जल्दी से जल्दी बता दूंगा। एंड इसके अलावा अगर आप जो लोग भी इसके लिए एक्साइटेड हैं, जो लोग भी J1 Visa के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, इस Internship के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, वो मुझे WhatsApp कर सकते हैं। मैं आपको गाइड करने की पूरी हेल्प करूंगा, पूरी कोशिश करूंगा। साथ ही साथ आप मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे भी इस तरीके की बहुत सारी पोस्ट आती रहेंगी। यहाँ पे भी मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे बहुत सारी Videos आने वाली है Hotel management से रिलेटेड, आपका सब चीज़ों से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड, तो इसलिए सब्सक्राइब। सो आज की वीडियो के लिए इतना ही है। Thank you so much, have a nice day, bye.